परंतु बिहार में लोग कहते हैं कि चौबे गए छब्बे बनने दुबे बन के लौटे। राजद में भी एंट्री की उन्होंने ट्राई मारा है। पहले वो अपना घर देख लें, घर में ही दोनों बेटे के झगड़े को सलटा लें, उसके बाद
नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top और आपके साथ मैं हूं देवाशीष कुमार। देखिए, बिहार में इन दिनों मुकेश सहनी जो है वो बहुत परेशान हो चुके हैं। दरअसल मुकेश सहनी ये कह रहे हैं कि तमाम लोग मिलकर मेरे ऊपर हमलावर हो गए हैं। एक अति पिछड़े के बच्चे को, एक समाज के नीचे तबके के व्यक्ति को लोग देखना नहीं चाहते हैं और वो कौन लोग हैं वो सब जानते हैं। मुकेश सहनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं के ऊपर आरोप लगाते हैं। ये मुद्दा इस वक्त बिहार की राजनीति में सबसे गर्म है और यूं कहें कि ट्रेंड भी कर रहा है। इसी मुद्दे पर और बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ जेडीयू के सांसद सुनील कुमार पिंटू जी हैं। मुकेश सहनी के साथ सर ये क्या हो गया, बड़े अकेले अकेले हैं और बहुत मतलब इमोशनल हो रहे हैं वो।
देखिए, मुकेश सहनी जी भारतीय एनडीए गठबंधन के घटक दल के रूप में आ, साथ में अभी तक तो हैं और उनका जो मंत्री पद है या एमएलसी कोटा है वो बीजेपी कोटे से है, उसमें जेडीयू का कोई लेना देना नहीं है।
हम्म, हम्म,
उनके विधायकों को अगर अपने पार्टी में विलय भी कराए हैं तो बीजेपी कराई है, उसमें जेडीयू का कहीं रोल नहीं है।
हम्म, हम्म,
परंतु बिहार में लोग कहते हैं कि चौबे गए छब्बे बनने दुबे बन के लौटे, शायद ये मुहावरा कहीं ना कहीं अभी अभी तत्काल के समय में उन पर फिट हो रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो बीजेपी के घटक दल बन के, बीजेपी के टिकट पर एमएलसी बन के और बीजेपी के ही विरोध में का अपना कार्यक्रम कर रहे थे, जिसके कारण कहीं ना कहीं उनके जो साथी विधायकगण थे, जिनको लगा कि नहीं साहब हम बीजेपी के विचारधारा से ही जीत कर आए हैं, और वो लोगों ने अपना बीजेपी में ज्वाइन कर लिया।
हम्म, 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 हम्म,
इसलिए अब देखिए मुकेश सहनी जी अब अभी सब जगह वो अपना ट्राई मार रहे हैं एंट्री की, राजद में भी एंट्री की उन्होंने ट्राई मारा है, माननीय राबड़ी देवी जी ने भी कुछ कहा है।
हम्म, हम्म,
अब तो ये तो उनके ऊपर निर्भर करता है और सामने की पार्टियों पर निर्भर करता है कि उनको कौन कहाँ जगह देता है।
हम्म। अरे सर, बीजेपी ने साफ तौर पर उनसे नाता तोड़ लिया, कह रहा है कि मुकेश सहनी का कोई संबंध अब हम लोगों से नहीं है, लेकिन आप बड़े हल्के अंदाज में कह रहे हैं, यानी कि मुकेश सहनी को अभी आप लोग रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अब इस्तीफा का फैसला नीतीश कुमार के हाथ में।
नहीं, हम नहीं नहीं एक्चुअली में ऐसा होता है कि सही उन कहा है कि मंत्रिमंडल में से किसी को रखना और या बर्खास्त करना ये मुख्यमंत्री का अधिकार क्षेत्र है।
हम्म,
अभी उनका कार्यकाल जुलाई तक है एमएलसी का, इस बीच में अगर भारतीय जनता पार्टी माननीय मुख्यमंत्री को कहती है कि साहब हम हमारे कोटे से ये मंत्री बने हुए हैं, हम इनकी, हम इनको मंत्री पद से हटा रहे हैं, बर्खास्त कर रहे हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी भी राजभवन में चिट्ठी भेज देंगे।
हम्म, जी,
कोई बीजेपी की तरफ से चिट्ठी नहीं आती है तो माननीय मुख्यमंत्री जी के विशेष अधिकार है, विवेकाधीन है कि वो कब अपनी चिट्ठी इनको भेजेंगे। जब परंतु जुलाई तक तो ये माननीय सदस्य हैं विधान परिषद के, तब तक तो ये मुख्यमंत्री जी और बीजेपी के शीर्ष के निर्णय पर है उनका भाग्य कि वो कब तक मंत्री हैं। ये निर्णय लेने का काम बीजेपी के शीर्ष करेंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी उसी के अनुरूप चिट्ठी देंगे।
अच्छा, आज विधानसभा के सत्र के दौरान राबड़ी देवी जो है वो बहुत गरमा गई, नीतीश कुमार पर हमला कर दिया। साथ ही साथ आरजेडी के विधायक जो हैं, तमाम विधायक बेल में आ गए और कह रहे हैं कि नीतीश कुमार सदन में क्यों नहीं आते हैं, विधानसभा में क्यों नहीं आते हैं नीतीश कुमार जी, गायब रहते हैं नीतीश कुमार जी, आरजेडी के लोग कह रहे हैं सर।
देखिए, सदन के नेता हर समय सदन में नहीं बैठे रहते हैं, उसके लिए बजाबते संसदीय मंत्री हैं, हर विभाग के मंत्री जब आपको देना है, मुख्यमंत्री के पास जो विभाग रहता है उसके अलावा अगर कुछ ऐसी बात आई, विशेष परिस्थिति आई तो मुख्यमंत्री उसका जवाब देते हैं।
जी।
परंतु जब सभी विभागों का प्रभार किसी न किसी मंत्री को मिला है तो उनको जवाब तो वही उन्हीं को देना है। और रह गई बात कि नेता राबड़ी जी जो कह रही हैं, तो कम से कम वो सब आरोप न लगावे। उनका बेटा जो नेता प्रतिपक्ष है वो तो बिहार में नजर नहीं आते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी तो कम से कम अगर सदन में नहीं है तो कहीं ना कहीं सड़क के किसी रोड के इंस्पेक्शन पर या कोई ना कोई बिहार के विकास के कार्यों में दिखते हैं। नेता प्रतिपक्ष कहाँ दिखते हैं? पहले वो अपना घर देख लें, घर में ही दोनों बेटे के झगड़े को सलटा लें, उसके बाद बिहार में हो रहे विकास को देखें और तब कोई कमेंट करे। उनको अभी बिहार में विकास नहीं दिख रहा है, परंतु बिहार के लोगों को विकास दिख रहा है, इसलिए बार बार मुख्यमंत्री जी को नीतीश कुमार को बैठा रहा है।
आज योगी आदित्यनाथ शपथ ले रहे हैं, बहुत भारी समारोह है, नीतीश कुमार भी वहां पहुंचे हैं, दोनों डिप्टी सीएम वहां पहुंचे हैं, किस रूप में देखते हैं, क्या आप कहेंगे सर?
नहीं, ये तो योगी जी के कार्यों पर, जिस प्रकार माननीय नीतीश जी के कार्यों पर बार बार बिहार की जनता ने उनको मुख्यमंत्री का पद दिया है, उसी प्रकार यूपी में माननीय योगी जी को वहाँ की जनता ने आशीर्वाद अपना दिया है कि दूसरा कार्यकाल वो यूपी की जनता का सेवा करें। और यूपी एक बड़ा राज्य है और यूपी में पूरी बीजेपी की अपनी आ, सारे लोग हैं, खुद माननीय प्रधानमंत्री यूपी से जीत कर आते हैं। तो इस प्रकार यूपी के अंदर में एक बहुत बड़ा आज कार्यक्रम उन लोगों का तरफ पड़ा। और स्वाभाविक बात है, हम जब एनडीए घटक दल के एक सदस्य हैं तो स्वाभाविक बात है कि कोई भी मुख्यमंत्री जब शपथ लेता है तो अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री को भी आमंत्रित करता है।
और माननीय जोगी जी ने भी माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को भी आमंत्रित किया है और दोनों डिप्टी सीएम बिहार के बीजेपी से हैं, तो स्वाभाविक बात है कि उनको भी आमंत्रण होगा। और इस आमंत्रण पर सभी आदमी अगर यूपी गए हैं, लखनऊ गए हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। हर एक व्यक्ति को अगर जिसको आमंत्रण मिला है जाना चाहिए। और फिर तो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं और एक मुख्यमंत्री दूसरे राज्य का अगर आमंत्रित करता है तो बिहार और यूपी तो दोनों एकदम सीमा से हम जुड़े हुए हैं, हमारा उनका तो रोटी बेटी का संबंध है, तो इसलिए उसमें तो कहीं अंतर ही नहीं है। और ये बहुत अच्छी बात है कि वो उस आज भव्य कार्यक्रम से बीजेपी अपनी यूपी जीत को मना रही है।
बीजेपी अब बिहार में सबसे बड़ी पार्टी हो गई है सर।
जी।
आ, एक अंतिम सवाल आपसे ये लेना चाहेंगे कि जिस तरह से तेल और पेट्रोल के दाम देश में लगातार बढ़ रहे हैं, आज भी इजाफा हुआ है। तेजस्वी यादव ट्वीट कर ये कह रहे हैं कि चुनाव में केंद्र सरकार को ये तमाम चीज़ें नहीं दिखती हैं, चुनाव जैसे ही खत्म होता है तो ये सारी चीज़ बढ़ जाते हैं, जनता पर दोहरी मार पड़ रही है, ये कह रहे हैं तेजस्वी यादव।
देखिए, वो ट्विटर बॉय हैं, वो ट्वीट ही करेंगे। चुनाव से पूर्व भी तेल के दाम बढ़े थे, परंतु जनता ने उस पर कहीं भी नहीं मुहर लगाई, बल्कि मुहर लगाई प्रधानमंत्री जी के कार्यों पर, जो पांच राज्य में चार राज्य में बीजेपी को फिर से स्थापित किया। तो जनता इन लोगों के इस टाइप के बहकावे में नहीं आने वाली है। क्रूड ऑयल के बढ़े हुए दाम के कारण अगर देश में तेल का दाम बढ़ रहा है तो उसके कारण हो रहा है। ये चुनाव से इसको कोई मतलब नहीं है। चुनाव के पूर्व में भी तेल के दाम बढ़े थे, गैस के दाम बढ़े थे, और अब चुनाव के बाद क्योंकि ऑलरेडी ये पेट्रोलियम को फ्री कर दिया गया है, उसके रेट है सो उसके अपने रेगुलेटर रेगुलेटरी है वो करती है तय, इसलिए इसमें कहीं भी सरकार के द्वारा चुनाव से इसका कोई संबंध नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो साफ तौर पर हमारे साथ इस वक्त जेडीयू सांसद सुनील कुमार पिंटू थे। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि राजनीति जो है वो उसकी रंग ही यही होती है, उसकी बिसात ही यही होती है। मुकेश सहनी ने जैसा पहले किया था, हालांकि वो इस वक्त उनके साथ ऐसा हो रहा है, राजनीति में कुछ भी संभव है। तमाम राजनीतिक खबरों के लिए आप बने रहिए The India Top के साथ। नमस्कार।